Hello guys, welcome back to my channel Ek Anokha Swaad with Garima. Chhath महापर्व आ गया है और इस पूजा में एक स्पेशल प्रसाद बनाया जाता है जिसे हम ठेकुआ कहते हैं। ठेकुआ यूपी, बिहार और झारखंड की एक प्रसिद्ध रेसिपी है जिसे आप स्नैक की तरह भी खा सकते हैं। आज मैं आपको ठेकुआ बनाने का एक ट्रेडिशनल प्रोसेस बताऊंगी। इसको बनाने में मैंने आटा और गुड़ का इस्तेमाल किया है। तो बिना किसी देरी के आइए हम इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
ठेकुआ बनाने के लिए हमें जो आटे में सामग्री डालनी होगी, यहाँ पे मैंने कुछ नारियल लिया हुआ है, ये सूखी नारियल है। ये एक चौथाई कप सूखी नारियल मैंने लिया हुआ है। इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप कोशिश करें जितना छोटा कट कर सके उतना कट करें। और यहाँ पे मैंने डेढ़ टेबल स्पून सौंफ लिया हुआ है, खाने वाला सौंफ है। एक मैंने बड़ी इलायची ली है और सात पीसेस मैंने छोटी इलायची ली हुई है। इन दोनों को आपका छिलका निकाल लेना है और इसे पाउडर फॉर्म में डाल लेना है। इसके अलावा यहाँ पे हम आटा लेंगे। ये गेहूं का आटा है और इस कप की मेज़रमेंट से मैंने दो कप आटा लिया हुआ है। आप चाहें तो मैदा और आटे को मिक्स करके भी हाफ़ हाफ़ ले सकते हैं, पर मैं गेहूं का आटा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये ज़्यादा हेल्दी है। आप इसे ऐसे भी स्नैक के तरीके से बना के आप इसे खा सकते हैं। अब जो हमने यहाँ पे सामान लिया था ये सारा हम इसमें डाल लेंगे। इन सबको डाल लें और सबको अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने यहाँ पे बड़ी इलायची और छोटी इलायची का पाउडर बना लिया है, इसे भी डाल लें। अब इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसमें हम मोइन के लिए घी डालेंगे। घी आपको इतना डालना है कि इसकी बाइंडिंग अच्छे से होने लगे। मैंने यहाँ पे एक चौथाई लिया है, पर मैं उतना डालूंगी नहीं, बस आपको चेक करना है। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लें। मैंने यहाँ पे मोइन को मिक्स कर लिया है आटे में। अब इसकी बाइंडिंग देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गई है। अब हम इसमें चाशनी डालेंगे। चीनी के जगह हम गुड़ की चाशनी बनाएंगे जो इसमें हम मिठास के लिए डालेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है। इसमें मैं आधा कप पानी डाल रही हूँ और एक कप इसमें हम गुड़ डालेंगे। मैं पाउडर फॉर्म ले रही हूँ, आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो आप डाल लें। सबको अच्छे से मिक्स कर लें और दो मिनट इसे पकाएं ताकि पानी का कच्चापन जो है हमारा वो दूर हो जाए।
पानी में हमारा उबाल आना स्टार्ट हो गया है। इसे एक से डेढ़ मिनट और आपको पकाना है। वैसे तो बहुत लोग कच्चे पानी में भी गुड़ को घोल के डालते हैं, पर अगर ये आप पका हुआ बनाएंगे तो आप जो ठेकुआ है वो लंबे टाइम तक के लिए आप उसको स्टोर करके भी खा सकते हैं। यहाँ पे गुड़ हमारा पक गया है। अब आप गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दें और इसे किसी स्ट्रेनर की मदद से इस चाशनी को आप छान लें। मैंने यहाँ पे गुड़ की चाशनी को एक बर्तन में शिफ्ट कर लिया है। इसको मैंने छान भी लिया है। गुड़ की चाशनी को आपको बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, ये थोड़ा गुनगुना होना चाहिए, तभी हम इसे आटे में मिक्स करेंगे। अब हम आटा लेंगे। अब इस पर हम थोड़ा-थोड़ा करके सेक्शन वाइज इस चाशनी को डालेंगे। आटा आपको बहुत ज़्यादा ढीला नहीं सानना है, थोड़ा सख्त रहेगा, तो उस हिसाब से आप चाशनी डालें और इसे थोड़ा-थोड़ा करके सानें। मिक्स कर लें। हल्का गुनगुना होना चाहिए। थोड़ी चाशनी हम फिर डालेंगे इसमें। आप चाहे तो चीनी का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, पर गुड़ का जो फॉर्म है वो ज़्यादा हेल्दी है। मैंने यहाँ पे ठेकुआ के आटे को अच्छे से सान लिया है। आप देख सकते हो ये सख्त है। अब आपको इसको कम से कम 20 मिनट या आधे घंटे के लिए रेस्ट पे छोड़ देना है, फिर ये अच्छे से एक बराबर बाइंड हो जाएंगे। अब इसे आप छोड़ दें रेस्ट पे। इसके बाद हम ठेकुआ बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने ठेकुआ के आटे को एक बराबर कर लिया है। अब हम इसको शेप देंगे। यहाँ पे मैंने ठेकुआ बनाने के लिए एक लकड़ी का सांचा ले लिया है। अगर आपके पास ये ना अवेलेबल हो तो आप किसी भी शेपर से शेप दे सकते हैं। पोटैटो मैशर आता है, आप उससे भी शेप दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें थोड़ा सा घी लगाएंगे ताकि ये चिपके नहीं। सब तरफ अच्छे से ग्रीसिंग कर लें इसकी। मैंने यहाँ पे आटे की लोई ले ली है। अब इसे आप शेपर में रखें और इसको आप एक साइड से प्रेस कर दें। मैंने यहाँ पे इसको एक साइड से दबा लिया है, आप छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। अब इसे धीरे-धीरे निकाल लें। ये देखिए इसका डिज़ाइन बन गया। अब अपोजिट साइड भी आप इसे हल्का हल्का प्रेस करके बना लें। ये देखिए इसमें बहुत अच्छा शेप आ गया है। अब ऐसे ही हमें सारे ठेकुए को बना लेना है एक एक करके। मैंने यहाँ पे सारे ठेकुए को शेप दे दिया है। दो शेप बनाया है, एक स्टार शेप में है और एक पत्तियों के शेप में है। आइए अब हम इसे तलने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।
छठ पूजा में जो हम ठेकुआ का प्रसाद बनाते हैं उसमें हम लौंग भी लगाते हैं, तो आपको बस बीच में लौंग लेना है और उसे बीच में प्रेस करके आप लगा दें और ये फ्राई करने के लिए रेडी है।
मैंने यहाँ पे कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल डाल लिया है। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने दें। फिर आपको जो फ्लेम है वो बिल्कुल सिम रखना है और एक के बाद एक हम इसमें ठेकुआ जो है वो डालेंगे और इसे धीरे धीरे आपको पकाना है। इसे अब आप धीरे धीरे पलट लें और सब तरफ इसे अच्छे से सेकें। मैंने यहाँ पे सबको पलट लिया है। अब आपको सिम आंच पे ही इसे धीरे धीरे तक पकाना है सब तरफ से। हमारे ठेकुए में सौंधी सौंधी खुशबू भी आने लगी है और ये सब तरफ से पक भी चुके हैं। मैं आपको एक निकाल के दिखा दे रही हूँ। देखिए बहुत अच्छे से ये ब्राउन भी हो चुके हैं। ये देखिए, बस इस स्टेज पे आप इसे निकाल लें और ऐसे ही आपको सारे ठेकुए को फ्राई कर लेना है।
अब हम ठेकुआ की प्लेटिंग करेंगे। यहाँ पे हमारी ट्रेडिशनल और ऑथेंटिक ठेकुआ बनके रेडी है। इसका कलर भी बहुत ही प्यारा आया है। ये देखने में जितनी टेम्पटिंग लग रही है, ये खाने में उतनी ही आपको स्वादिष्ट भी लगेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। आप चाहें तो इसको स्नैक के तौर पे भी खा सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें आटे और गुड़ का इस्तेमाल किया है तो ये हेल्दी भी हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मैं इसको तोड़ के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट भी हैं, बाहर से क्रिस्पी हैं, अंदर से सॉफ्ट हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you. मिलते हैं आप सबसे मेरे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्ते।